यादें, कुछ अच्छी कुछ बुरी। साल जो गया कुछ अच्छी चीजें दे गया, कुछ बुरी चीजें दे गया, लेकिन हम कहते हैं कि आगे चलना ही हमारी जिंदगी का नाम है और आगे क्या होगा इसकी उत्सुकता भी हमें रहती है। आने वाला साल है 2024। हम सब में के मन में एक भावना रहती है कि मेरा आने वाला साल कैसा जाएगा। उत्सुकता तो रहती रहती है, थोड़ा सा डर, थोड़ी सी खुशी भी उसमें समाई रहती है और हम प्लान भी करते हैं। उस प्लान को सहायक करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है ज्योतिषाचार्य श्रद्धानंद मोहन जी, और आप ज्योतिषाचार्य ज्योतिष विशेषज्ञ भी हैं, वास्तु विशेषज्ञ भी हैं और टैरो कार्ड मास्टर भी हैं। और आज हम यहाँ पर चर्चा करेंगे आने वाले 2024 में सभी राशियों के भविष्य की कि क्या आपका आने वाला साल किस राशि के साथ में कैसा रहने वाला है। मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूं श्रद्धानंद मोहन जी का। सर, आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
नमस्कार।
बड़ी उत्सुकता से सर दर्शक आपको देख रहे हैं, तो हम सीधा शुरू करते हैं पहली चार राशि से, जो कि मेष, वृषभ, मिथुन और कर्क। इन चार राशियों का आने वाले साल 2024 का भविष्य कैसा रहेगा, कृपया हम सुनेंगे ज्योतिषाचार्य श्रद्धानंद मोहन जी से।
नमस्कार। देखिए, 2024 अपना चालू हो रहा है और हमारा यही मन से कामना है कि हमारे सारे बीसीएन के दर्शकों का 2024 अच्छा, खुशहाली से, खुशियों से भरा रहे, विघ्न दूर हो। तो सर्वप्रथम हम विघ्नहर्ता श्री गणेश का वंदन करके आगे बढ़ते हैं। ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देवा सर्वकार्येषु सर्वदा।
सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु।
देखिए, अभी 2023 हुआ अपना, 2024 चालू हुआ है, तो इसके अंदर बहुत सारे बदलाव हुए हैं।
जी।
जैसे मेजर जो राशियां रहते, अपने ग्रह रहते हैं, जैसा गुरु, अपना राहु, केतु, शनि, बहुत सारे इसमें चाल चलेंगे।
जी।
और इसमें कैसा मंगल सूरज जब जब उसके आसपास में या फिर केंद्र में या फिर 90 डिग्री में चलेंगे तो बहुत सारे 12 राशियों में से किन राशियों को अच्छा किन राशियों को बुरा होता।
उनका असर जो है ग्रहों का उनके ऊपर कुछ, कुछ, कुछ राशियों पर अच्छा पड़ेगा, कुछ राशियों पर बुरा।
एब्सोल्युटली, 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 एब्सोल्युटली। अब देखिए, हम जानते हैं ये 2024 में 12 राशियों के लिए कैसे फल अफल अच्छे बुरे परिणाम मिलते हैं, क्या क्या हमको सतर्कता बरतना चाहिए, कैसे कैसे हमको छोटे मोटे उपाय करके हम भगवान के आशीर्वाद से हम कष्टों से पार पड़ सकते हैं और हमारे जीवन में खुशियों को दुगना कर सकते हैं।
जी। जी बिल्कुल।
सर्वप्रथम जानते हैं मेष राशि के बारे में, जो है मंगल का राशि सबसे पहला। देखिए, इसमें और एक विचार ऐसा है कि हर राशि का हर एक इसका हर काम कार जो शुरू करते हैं उसका एक मुहूर्त होता है।
जी। जी।
ये जो साल अपना जो चालू हुआ है ना, ये साल है अपना कन्या लगन सिंह राशि में चालू है, जो अपना 31 तारीख के रात के बारह बजकर एक मिनट के बाद जो मुहूर्त चालू होता है। हाँ जी, हाँ जी, एब्सोल्युटली।
2024 शुरू होता है उस तरह से
जो रात के हम कैसे 31 तारीख रात को 12 बजे से बारह बजकर एक मिनट से अपना 2024 चालू हो जाता है According to calendar, ISC calendar.
चालू हो। ji. जी।
तो उस हिसाब से देखा जाए कन्या लग्न सिंह राशि में पड़ता है तो इसका फल अलग-अलग राशियों के लिए अलग-अलग अपने को पड़ता है।
जी।
तो ये जो मैं कन्या राशि या मेष राशि, कन्या राशि, कन्या लगन और मेष राशि में जो अपना कैलेंडर जो मुहूर्त शुरू हो रहा है बोला, ये पूरे देश के लिए सर्वव्यापी हम देखते हैं, गणना करते हैं कि इसका असर कैसा रहेगा।
जी।
वो हम दूसरे हाँ हाँ भारतवर्ष के लिए कैसा रहेगा, तो इसका जो गणना हम अगले कोई एपिसोड में करेंगे।
पूरे भारतवर्ष की हम जी।
अब हम क्या करेंगे, 2024 के 12 राशियों के लिए क्या-क्या फल है ये इसको हम विस्तार से जानेंगे एक एक राशि के लिए।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
सबसे पहला हम मेष राशि के बारे में जानते हैं।
जी।
देखिए, मेष राशि वालों को ये साल बहुत अच्छा रहने वाला है। हालांकि अप्रैल तक का थोड़ा सा कामकाज में, रिश्ते में थोड़ा मंदी रहेगा। अप्रैल के बाद इनका कामकाज जोर पकड़ेगा, फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा होगा, घर में कोई शुभ कार्य हो सकता है। अगर ये फॉरेन संबंधित कोई काम करते हैं उसमें इनको लाभ, यथोच्च लाभ मिलेगा और इनको इंप्रूवमेंट मिलेगा। और शेयर मार्केट से जुड़ा काम करते हैं उसमें भी उनको बहुत फायदा दिख रहा है। और इनका जो फ्रेंड सर्कल है, कम्युनिकेशन जो स्किल्स है इनके बढ़ेंगे और इनका फ्रेंड सर्कल बढ़ने की वजह से, इनके फ्रेंड सर्कल की वजह से इनको व्यापार वृद्धि में योग बनता। और रही बात जो मेष राशि वाले शादी के लायक हैं, जिनको शादी नहीं हो रहा अभी तक का, तो उनको ये साल में अप्रैल के बाद शादी जुड़कर शादी होने का योग, पूरा पूरा योग बनता है। प्रयास करेंगे तो अच्छा रिश्ता मिलेगा। दूसरा, जो विद्यार्थी हैं, विद्यार्थी वाले देखो बच्चों के लिए भी अच्छा है, लेकिन विद्यार्थी बच्चों बच्चों के लिए कैसा थोड़ा आलस न करे और जो आपको अच्छा समय मिल रहा है उसको उपयोग करेंगे तो विद्यार्थी लोग को बहुत अच्छा इसमें अच्छा फल, अच्छा रिजल्ट्स मिलेंगे।
सक्सेस मिल सकता है।
और जो व्यापार वर्ग में हैं और जो लोग जॉब में हैं उनको प्रमोशन, जॉब में है जो उनको प्रमोशन मिलेगा। व्यापार वर्ग के लिए अच्छा उन्नति, व्यापार के अंदर अच्छा प्रॉफिट होने का योग दिख रहा है मेष राशि के लिए। कुल मिला के मेष राशि वालों को अच्छा है, लेकिन एक बात ध्यान रखना है कि मेष राशि वाले अपने पेट का ध्यान रखें, अपने पित्त का ध्यान रखें और जो चीजें आपके कीमती वस्तु जो आप कैरी करते हैं या आपके घर में या कैरी करते हैं आप ट्रैवलिंग में, उसको बहुत सावधान रहें, खोने का डर बनता है। कुल मिला के मेष राशि के लिए ये साल का जो ज्योतिष परिणाम है बहुत अच्छा है। अप्रैल के बाद बहुत उन्नति करेंगे। ये एक छोटा सा आप उपाय कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, रविवार के दिन, वो भी राहु काल के अंदर अगर दुर्गा मैया के मंदिर जाकर दुर्गा मैया के सामने बैठकर दुर्गा मैया का चालीसा पढ़े, दुर्गा चालीसा, और हो सके तो लाल रंग का फूल अगर अर्पित करते हैं दुर्गा माँ को, तो उनके जो अनिष्ट है मेष राशि को वो कम होगा और उनको उन्नति अच्छा मिलेगा।
तो ये मेष राशि का जो है राशिफल पंडित जी हमें बता रहे थे कि शुरुआत हो सकता है कि थोड़ी सी आपकी लड़खड़ाती हो, लेकिन आने वाला 2024 जो है वो आपके लिए बहुत बेहतर रहने वाला है। और छोटा सा उपाय भी हमें मोहन जी ने बताया, जिसको अगर हम करें तो हम समझते हैं कि आने वाला जो साल है मेष राशि के जातकों के लिए बहुत ही उत्कृष्ट रहने वाला है। वृषभ राशि की ओर चलते हैं।
देखिए, अगला है वृषभ राशि, जो शुक्र का राशि है। वृषभ राशि वालों के लिए ये 2023 जो पिछला गया उतना खास नहीं रहा, परेशानी वाला रहा। अभी वृषभ राशि वालों के लिए अप्रैल के बाद काफी कुछ रिलीफ मिलता दिखाई देगा। जो खर्चे हो रहे थे, जो उनके तबीयत में साथ नहीं दे रहा था, या जो उनको काम करने के बाद भी यश नहीं मिल रहा था, उन चीजों में उनको सफलता मिलता है दिखाई दे रहा है। और वृषभ राशि वालों के लिए नया मकान, नया भूमि कुछ लेने का योग बनता है अप्रैल के बाद। और वृषभ राशि वालों के लिए कामकाज के अंदर उन्नति दिखाई देगा। लेकिन वृषभ राशि वाले जो माता पिता है उनके बच्चों पर खास करके ध्यान रखना चाहिए, उनके बच्चों को कुछ अनिष्ट या कष्ट या परेशानी होने का योग बनता है। और वृषभ राशि वालों के लिए दोस्ती और अपना जो कामकाज के अंदर जो पार्टनरशिप्स करते उनको बहुत सारा लाभ होते दिखाई देगा ये साल। वृषभ राशि वालों के लिए ये साल बहुत अच्छा रहेगा। कुल मिला के थोड़ा सा पेट संबंधी समस्या हो गया, बच्चों के ऊपर नियंत्रण रखना, और जो बच्चे वृषभ राशि के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए पढ़ाई पे बहुत ध्यान देना है, आलस न करे और बंक न करे कॉलेजेस, इसका बहुत जरूरी है, नहीं तो एकेडमिक्स में आगे चल के उनको दिक्कत हो सकता है। व्यापार वर्ग के लिए वृषभ राशि के लिए बहुत अच्छा रहेगा। व्यापार वर्ग वाले क्या करना चाहिए, शनिवार के दिन शनि मंदिर का दर्शन करना, शनिदेव का दर्शन करना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए, और हो सके तो गाय को उड़द के दाल का कुछ बनाकर या उड़द का दाल भिगाकर खिलाने से शनिवार के दिन उनको बहुत फायदा रहेगा।
वृषभ राशि के लिए भी ये साल जो है मिला जुला रहने वाला है। हो सकता है कि 2023 में जो दिक्कतें आए उन दिक्कतों से निजात पाने के बाद 2024 आपके लिए एक, एक प्रोग्रेस लेकर आ रहा है। छोटा सा उपाय पंडित जी ने बताया, अगर हम उसको करें तो वृषभ वाली जाति जातक जो है वो एक अच्छा 2024 अपना एक अच्छा अनुभव अपने साथ में लेकर जा सकते हैं और उनके लिए हम शुभकामनाएं देते हैं। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि के जातकों के लिए ये 2024 कैसा रहे, रहेगा हम जानते हैं श्रद्धानंद मोहन जी से।
देखिए, मिथुन राशि वालों को साल का शुरुआत बहुत अच्छा रहने वाला है, अच्छा रहेगा, उन्नति रहेगा। काफी इन्होंने जो प्रयास किया अभी तक का 2023 में, वो सारा फल इनको मिलेगा। अच्छा उन्नति रहेगा, उनका कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छा रहेगा, प्रॉफिट ऑफ मार्जिन अच्छा रहेगा बिजनेस के अंदर। अगर काम जॉब कर रहे, जॉब में उन्नति मिलेगा। मिथुन राशि वालों को कैसा, अप्रैल के बाद हो सकता है उनका कहीं इधर दूर ट्रांसफर हो, प्रमोशन के साथ ट्रांसफर हो, लेकिन थोड़ा सा हेल्थ तबियत के ऊपर थोड़ा ध्यान देना जरूरी है। और जो मिथुन, मिथुन राशि वाले, उनके घर में मांगलिक कार्य के ऊपर कुछ खर्चा होगा या गाड़ी या जमीन के ऊपर कुछ खर्चा होने का योग बनता है ये साल। और मिथुन राशि वालों को जरूरी ये है कि अपने खर्चों पे नियंत्रण रखना बहुत जरूरी है। साल के उत्तरार्ध भाग में, सिक्स मंथ्स के बाद, छह महीने के बाद, जून के बाद अपने खर्चों पे ध्यान देना, नहीं तो खर्चे के साथ बहुत अनाप शनाप होने का योग बनता है मिथुन राशि वालों को। और जो लोग जॉब में हैं उनको प्रमोशन है, दूर दराज किधर गांव मिल सकता है तो उसका ध्यान देना है। और दूसरा कैसा है, जो बच्चे मिथुन राशि वाले पढ़ाई कर रहे हैं उनको अच्छा रहेगा, उन्नति रहेगा और उनको कुछ नया एक्सपेरिमेंट्स करने का मौका मिलेगा पढ़ाई के अंदर मिथुन राशि वालों को। और जो मैरिड कपल है मिथुन राशि वाले, उनके पार्टनर यानी उनके पति जो मिथुन राशि वाले, उनकी पत्नी का तबियत के बारे में ध्यान देना है। जो पत्नी मिथुन राशि की, उनके पति के तबियत के बारे में बहुत ध्यान देना जरूरी है, क्योंकि ग्रहों के गोचर थोड़े ऐसे बनेंगे मिथुन राशि के लिए। ये फरवरी से लेके फरवरी से लेके अपना जून तक का उनके लिए थोड़ा सा परेशानी वाला रहेगा मिथुन राशि वाले के लिए। तो उनके पति या पत्नी या तो कोई मिथुन राशि वाले पार्टनरशिप फर्म चलाते, पार्टनरशिप बिजनेस करते, तो उनके पार्टनर के मन का ख्याल रख के पार्टनरशिप ट्यूनिंग है ना, उनके कम्युनिकेशन अच्छा करके चलेंगे तो अच्छा रहेगा।
तो मिथुन राशि के जातकों के लिए जो पंडित जी ने बताया, थोड़ा सा अगर प्रिकॉशंस ले, खास ध्यान रखना है अपनी सेहत का, अपनी जो लाइफ पार्टनर है उनकी सेहत का अगर हम ध्यान रखते हैं तो मिथुन राशि के जो जातक है ये 2024 में अच्छा प्रोग्रेस कर सकते हैं।
हाँ जी।
एक और ध्यान रखना है कि फिजूल खर्ची से मिथुन राशि के जातकों को बचना जरूर है। अगर ये ऐसा करते हैं तो ये साल में अच्छी प्रॉपर्टी या अच्छी गाड़ी या एक अच्छे जगह पे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये था मिथुन राशि के जो जातक है उनका भविष्य। अब चलते हैं हम कर्क राशि की ओर।
हाँ जी।
कर्क राशि के लिए ये जातक है उनके लिए 2024 कैसा रहेगा, जानते हैं पंडित जी से।
कर्क राशि आके चंद्र का राशि है। कर्क राशि वालों के लिए हालाँकि शनि का ढैया चल रहा है, लेकिन गुरु जो स्थिति है केंद्र में है, फिर एकादश में आएँगे, उस स्थिति को लेके मिथुन मिथुन सॉरी कर्क राशि वालों को बहुत अच्छा योग बनेगा, धन लाभ के योग बनते हैं, घर में शुभ कार्य के योग बनते हैं, बच्चों में उन्नति दिखाई देगा, कामकाज में उन्नति दिखाई देगा, पैसे पानी में बढ़त दिखाई दे रहा है, प्रमोशन दिखाई दे रहा है, हर चीज से अच्छा है। लेकिन मिथुन ये सॉरी कर्क राशि वालों को थोड़ा सा अपना जो अपना मई पंद्रह मई पंद्रह तारीख से सॉरी अप्रैल पंद्रह तारीख से लेके मई पच्चीस तारीख तक का ग्रहों का योग अच्छा नहीं है कर्क राशि वालों को। तो ये दो महीना, डेढ़ दो महीना जो आए हैं कर्क राशि वालों के लिए, वो वाहन बहुत सोच समझ के चलाना जरूरी है, नहीं तो छोटा मोटा चोट लगना, मार लगना हो सकता है। और जमीन जायदाद के क्रय विक्रय यानी खरीदना बेचना, जो जमीन जायदाद करते हैं या आपका कोई प्रॉपर्टी बेच रहे कर रहे हैं, तो उसमें भी थोड़ा सा झमेला होकर फंसने का या धोखेबाजी का योग बनता है। तो मिथुन कर्क राशि वाले बहुत ध्यान दे, कर्क राशि वाले बहुत ध्यान दे कि जमीन जायदाद संबंधित कार्यक्रम में थोड़ा सा सावधानी बरते, वाहन चलाने में सावधानी बरते और अपने तबियत में यानी कुछ उनको क्रॉनिक डिसीज चल रहा है, पुराने कोई बीमारी चल रहा है कर्क राशि वालों को, तो कर्क राशि वाले इस चीज के ऊपर बहुत ध्यान देना है कि उनका जो डाइट है या उनका जो रेगुलर रूटीन है वो खराब नहीं हुए, नहीं तो बहुत बड़े बीमारी में फंस सकते हैं, इससे उनका काम का इफेक्ट हो सकता है। रही बात कर्क राशि के जो बच्चे हैं उनके लिए अच्छा रहेगा, आलस न करें बच्चे, बाकी एकेडमिक्स में बहुत अच्छा वो मार्क्स लेके आएँगे, मेहनत करेंगे तो बहुत आगे बढ़ेंगे, आगे चल के उनको बहुत अच्छा मेरिट वगैरह मिलेगा, ऐसा दिख, दिख रहा है कर्क राशि वालों के। कर्क राशि वाले क्या कर रहे हैं, देखो कर्क राशि वाले भगवान शंकर के मंदिर जाकर जल दूध चढ़ाकर, सोमवार के दिन जल दूध चढ़ाकर भगवान शंकर के मंदिर आते हैं तो अच्छा रहेगा। और बगैर भूले अगर शनि मंदिर जाकर उनका दर्शन करते शनिवार के दिन, तो उनके ऊपर जो संकट आते वो टल जाएँगे।
देखिए, हो सकता है कि कुछ मुसीबतें हमारे पर आने का अगर संभावना हो, लेकिन उसके लिए ज्योतिषी शास्त्र में उपाय भी है जो कि पंडित जी ने बताया। कर्क राशि के लिए एक विशेष समय जो है अप्रैल से लेके मई तक का थोड़ा सा आगे पीछे देखने के लिए, अगर हम भगवान की प्रार्थना करें और ध्यान दें इस और, और हमारा हर कदम फूक फूक कर रखे, व्यवहार करते वक्त, हमारे पार्टनर से व्यवहार करते वक्त या जो भी व्यवहारिक क्रियाएं हैं वो अगर सोच समझ कर करें तो कर्क राशि वालों के लिए भी आने वाला 2024 साल जो है बहुत बेहतर रहेगा। आने वाले राशियों का भी भविष्य में जाना है, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद आप बने रहे हमारे साथ में INBCN news.
नमस्कार, ब्रेक के बाद फिर से आपका एक बार स्वागत है ज्योतिष समाधान इस चर्चा सत्र में। आज मेरे साथ में है ज्योतिषाचार्य श्रद्धानंद मोहन जी, जो हमें आने वाले 2024 का राशि भविष्य बता रहे हैं। ब्रेक पर जाने से पहले हमने जाना था मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क राशि का भविष्य और अब हम रुख करते हैं सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशि की ओर। सबसे पहले शुरुआत करते हैं सिंह राशि की।
देखिए, सिंह राशि के लिए ये साल बहुत अच्छा जाएगा। पिछला साल भी हमें 2023 भी अच्छा गया, ये साल भी अच्छा जाएगा। बशर्ते सिंह राशि वाले थोड़े अपने पेट का ध्यान देना चाहिए, तबियत के ऊपर ध्यान देना चाहिए और अपने परिवार में कुछ ऐसा कुछ अनबन हो रहा है या कुछ परिवार में दूसरे कोई दुखी है या हमारे परिवारजन कोई कष्ट में है तो उनके प्रति थोड़ा ध्यान देंगे तो हाँ जी, भावना कदर करें और किसी किसी परिवारजनों को आपका आपका जरूरत रहेगा, आपका एक मदद वाला हेल्पिंग हैंड जरूरत रहेगा, तो उस उस, उस संदर्भ में अगर आप उन थोड़ा कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा।
भावनाओं की, को एक दूसरे की भावनाओं को समझ के आप
दूसरा, सिंह राशि वालों को पार्टनरशिप्स अच्छे रहेंगे, लेकिन जो मई और जो अपना जो सॉरी अप्रैल और मई मई का जो महीना आ रहा है वो थोड़ा सिंह राशि के पति पत्नी के लिए अच्छा नहीं है।
जून
जून जुलाई के अंदर आपके पर्सनल लेवल पे आपको तकलीफ आने का योग बनता है सिंह राशि वालों को, पारिवारिक, हाँ जी, पारिवारिक क्लेश, और ये बोलेंगे कुछ लोग कुछ समझेंगे और कुछ ऐसा, ये भी कंफ्यूजन होता है।
पारिवारिक क्लेश संभावनाएं यानी कम्युनिकेशन गैप्स हो सकते
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली ये ये राहु केतु के चलते हो रहा है, तो इसको थोड़ा ध्यान में रख के चले और मीठा बोले कम बोले तो अच्छा है।
जी।
और दूसरा कैसा है, सिंह राशि वालों को प्रमोशन मिलने का योग बनता है, नया कुछ काम का शुरू करने का योग बनता है और वो अच्छा रहेगा। अगर मुहूर्त वगैरह अच्छा देख के कोई अच्छे पंडित से पूछ के करते हैं तो वो काम बहुत अच्छा आगे बढ़ेगा, उन्नति देगा जीवन में इनके
मतलब 2024 में सिंह राशि के जातक एक अच्छे नए काम की शुरुआत कर सकते
कर सकते हैं। और नया सिंह राशि वाले 2024 के अंदर या गाड़ी लेंगे या नया भूमि मकान खरीदने का योग बनता है, जिसके ऊपर इनको वर्कआउट करना है। और सबसे बड़ी बात क्या है, सिंह राशि वालों को अगर उनको उन्नति चाहिए जीवन में, अच्छा उनको देखो, उनका सिंह राशि के आ, स्वामी हैं सूर्य भगवान, और सूर्य भगवान तो साक्षात देवता है, तो अगर उस देवता को अगर रोज जल चढ़ाते हैं, सवेरे उठने के बाद रोज जल चढ़ाते हैं, सूर्य भगवान का मंत्र ओम गणेश्वरन जाप करते हैं, गायत्री मंत्र का जाप करते हैं, तो उनको बहुत अच्छा उससे फल मिलता।
जी।
और सिंह राशि वाले क्या कर सकते हैं, अपने माता पिता पिता के तबियत पे ध्यान देना है। अपने माता पिता का अगर सेवा करते हैं सिंह राशि वालों को, तो उनका राहु केतु का जो गलत फल मिल रहा है वो दूर होगा।
जी।
और अगर सौभाग्यवश माता पिता के माता पिता, नाना नानी जिसको दादा दादी जिसको बोलते हैं, नाना नानी, अगर दादा दादी नाना नानी इनके संबंध में है, इनको वो मिलते बात कर सकते हैं, अगर उनको सेवा कर, उनको दुख सुख देखते हैं, तो उनके जो परिणाम, जो पत्रिका में जो राहु केतु का जो गोचर है बुरा चल रहा है, वो अवश्य ही अच्छा होकर दिखाई देगा इनको।
जी।
तो कुल मिला के सिंह राशि वालों को 2024 अच्छा जाने वाला है। थोड़ा सा तबियत में और कम्युनिकेशन, बातचीत करने में ध्यान रखेंगे तो सब चीजें अच्छा रहेगा सिंह राशि वालों के लिए।
तो कुल मिलाकर सिंह राशि वालों के लिए एक यही चीज बताई जा रही है कि अगर अपने वाणी में अगर हम मिठास रखें, पारिवारिक क्लेश को हम जितना टालने की कोशिश करें, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हम अपने माता-पिता और माता-पिता के माता-पिताओं का आदर सम्मान करें। अगर वो आपके साथ में हैं तो हम उनको पूजे, उनको भगवान तुल्य अगर माने तो सिंह राशि वाले जातकों के लिए आने वाला जो 2024 है वो बेहतर हो सकता है।
हाँ जी।
आइए हम रुख करते हैं कन्या राशि की ओर। कन्या राशि का 2024 का भविष्य फल कैसा रहेगा, जानते हैं पंडित जी से।
देखिए, कन्या राशि बुध का राशि है। देखो, कन्या राशि अभी 2023 में बहुत कष्ट भोगे वो लोगों ने, परेशानी हुआ और उनके ऊपर वो सारे अपवाद आ गए जो उन्होंने गलती किया ही नहीं है, यानी करता कोई भरता कोई, ऐसा किस्सा हो गया कन्या राशि वालों को।
जी। जी।
और कन्या राशि वाले कैसे, जैसे चेक चेक आप जैसा शतरंज के शतरंज में चेकमेट बोलते हैं, वैसे चेकमेट की स्थिति उनके लिए एक हो गया था ये 2023 में, जिनके साथ हुआ उनको ये चीज मालूम है।
जी।
और तबीयत काफी उनका बिगड़ा है, परेशान हुए हैं, हालांकि जो घर के अंदर भी तनाव रहा है। लेकिन अभी 2024 में क्या होगा, 2023 के जो दुख थे, संताप थे, सारे के सारे चीजें मिटते दिखाई देंगे अप्रैल के बाद, यानी मई के महीने से सारे चीजें अच्छे होते दिखाई देंगे। और कन्या राशि वाले थोड़ा सा अड़ियलपन कम करे, जिद कम करे, अक्कड़बाज कम बने, बाकी सब अच्छा रहेगा उनको कन्या राशि वालों को। कन्या राशि वाले और एक दूसरा एक काम कर सकते हैं, अपने अगर पति पत्नी का रिश्ता है, पति है तो पत्नी का, पत्नी है तो पति का, उनका जो नीड्स है या उनका जो मन की भावना अगर उसको कदर करते हैं तो उनको राहु केतु का जो दुष्परिणाम है वो उससे दूर रहेंगे, परेशानी कम रहेगा। और खाने पीने के मामले में बहुत क्लियर होके आपने खाना चाहिए, चॉइस रहना चाहिए, अनाप शनाप खाएंगे तो 100% बीमार करेंगे। और जो कन्या राशि के जो बिजनेसमैन हैं उनके लिए मई, मई के महीने से यानी अप्रैल के बाद बहुत उन्नति और अच्छा रहेगा। जो जॉब में है उनको प्रमोशन पक्का मिलेगा, मिलना ही है 2024 में पक्का मिलेगा जॉब, चौ-, चौबीस, दो हज़ार चौबीस में प्रमोशन अच्छे जगह पे मिलेगा। और आपके मन में जो जो था, यानी मेरे को प्रमोशन लेना है या गाड़ी लेना है या मकान लाना है, मकान लेना है, प्लॉट लेना है, कुछ भी लेना है, वो सारे चीजें मनोकामना पूर्ण हो सकती हैं कन्या राशि में। 2024 आके कन्या राशि के लिए ऐसा समझ लो इच्छित वरदान देने वाला साल है। सर, सिर्फ आपको करना क्या है, अप्रैल तक का शांति से वो समय को काटना है आपने। और दूसरा कैसा, कन्या राशि वाले जो बच्चे हैं उन्होंने आलस नहीं करना चाहिए, जिद नहीं करना चाहिए, क्योंकि कन्या राशि के बच्चे आजकल बहुत जिद्दी हो गए हैं शनि के गोचर की वजह से।
जी।
तो इसके लिए क्या वो जो माता पिता बोलते हैं कन्या राशि के बच्चों को वो सुनना चाहिए, नहीं सुनेंगे तो दिक्कत उनको ये जिद करने से कुछ मिल नहीं मिलता, ठीक है। और दूसरा कैसा है, कन्या राशि वाले हो सके तो भगवान नारायण के मंदिर जाकर आए बुधवार को, रविवार को, इससे उनको बहुत सौभाग्य मिलेगा। अगर और कुछ कर सकते तो भगवान गणपति का यथेच्छ पूजा करेंगे, संकष्ट का व्रत करेंगे कन्या राशि वालों के लिए बहुत अच्छा उनको फायदा होगा ये साल कन्या राशि वालों के लिए।
कन्या राशि वालों के लिए मराठी में एक कहावत है जो मैं यहाँ पर दोहराना चाहूंगा।
महापुरे झाड़े जाती तिथे लव्हाळे वाचती। इसका मतलब ये होता है कि जब भी कोई संकट आता है या बहुत सारे तूफान आते हैं तो वहां पर जो पेड़ रहते हैं, जो तने हुए अड़े रहते हैं, उनके गिरने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, जबकि जो पानी में जो बहाव में छोटे छोटे जो घास रहती है वो कभी बहती नहीं। तो इलास्टिसिटी अगर कन्या राशि के जातक अपने स्वभाव में लाए, अपने व्यक्तित्व में लाए और थोड़ा सा झुककर चले, थोड़ा सा प्यार से, विनम्रता से अगर चले, तो उनके कन्या राशि वालों के, चाहे वो विद्यार्थी हो, चाहे वो बिजनेसमैन हो, चाहे वो आम आदमी हो, अगर वो विनम्रता से सबके सामने पेश आए तो एक बेहतर से बेहतर सारे सपनों को पूरा करने वाला जो साल जो है वो कन्या जातकों के लिए 2024 साबित हो सकता है।
विनम्रता, बहुत अच्छा बात, बहुत अच्छा।
तो कन्या राशि का बहुत ही सुनहरा, बहुत ही सुनहरा भविष्य यहाँ पर विस्तृत किया पंडित मोहन जी ने। आइए हम चलते तुला राशि के, तुला राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा साल जानते हैं।
देखिए, तुला राशि आकर शन शुक्र का राशि है और तुला राशि के लिए 2024 मिला जुला फल देगा। लेकिन मेरा एक तुला राशि वालों के लिए एक सब तुला राशि वाले कहना जरूरी है कि आपके जो भी इंपॉर्टेंट काम है, यानी जो भी बहुत महत्वपूर्ण काम है, जैसा कोई घर खरीदना है या कोई मकान बनाना है, हाँ, मकान महत्व, हाँ मकान मकान लेना है या शादी करना है, कोशिश करे कि अप्रैल यानी मई के पहले कर ले, अप्रैल तीस तारीख के अंदर सारे काम निपटा ले।
जो भी प्लान करके उन्होंने रखा बड़े बड़े लेने जी। जी।
तो उसके बाद क्या होगा, काम होंगे लेकिन अड़चन से होंगे। और कैसा रहेगा, अप्रैल के बाद थोड़ा तबीयत के ऊपर असर हो गया, आ, थोड़ी पारिवारिक मतभेद हो गया और थोड़ा सा जो आप चाहते हो उस प्रकार से काम नहीं हो पाएगा आपका। बाकी पैसे का फ्लो अच्छा रहेगा, लेकिन जो आपने टारगेट रखा है मेरे को ये काम करना है, ये काम निपटाना, वो नहीं हो पाएगा, अड़चन ज्यादा रहेगा। ठीक है, तो इसके लिए क्या करना है, एक तो आपने हर गुरुवार को कोई भी गुरु के मंदिर, जैसे साईं बाबा हो गया, गजानन बाबा हो गया, ताजुद्दीन बाबा, जो भी हाँ गुरु मानते हो गुरु का, अगर आपको कुछ मालूम नहीं है अपने माता पिता के गुरु मानो, रोज उनके चरण छू के घर से निकलो।
जिसको भी आप गुरु मानते हैं, ये तो बेहद आसान उपाय है जो आपने बताया।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, अपने देखो माता पिता से बड़ा गुरु कोई नहीं होता, याद रख।
बिल्कुल नहीं।
सबसे प्रथम गुरु, सबसे प्रथम गुरु माँ, दूसरे गुरु अपने आचार्य अपने गुरु पिता होते हैं जो हमको सिखाते हैं जिंदगी में जीना। तो उनका अगर हम चरण छू के उनको मान सम्मान, उनको प्यार देते, उनको मान सम्मान देते, उनके दिल से जो दुआ निकलता ना, हजारों करोड़ों पूजा से कि जितना उतना उसका मूल्य रहता है। ठीक है, और दूसरा कैसा है, तुला राशि वालों के लिए आ, थोड़ा सा जो बच्चे हैं वो जिद करेंगे, अड़ियलपन दिखाएंगे, जो नहीं करना वही करेंगे काम, उसको थोड़ा ध्यान रखें, नहीं तो कष्ट में आएंगे बच्चे। और जो तुला राशि वाले जो बिजनेसमैन हैं उनके लिए काम काज अप्रैल तक का अच्छा रहेगा, अप्रैल के बाद थोड़ा मंदी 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 रहेगा काम काज में, उतना उसको लाभ नहीं, काम होगा लेकिन लाभ नहीं मिलेगा, हाथ में पैसे नहीं मिलेंगे। तो पैसे का जो फिनेंशियली आपको टाइटनेस, फिनेंशियली आपका सिस्टम बिगड़ने का योग बनता है तुला राशि वालों के लिए। तो खास करके तुला राशि वाले अप्रैल के यानी मई के पहले, अप्रैल तीस तारीख के अंदर अंदर अगर सारे इंपॉर्टेंट काम निपटाते हैं तो आपके लिए बहुत फायदे में जाओगे आप। दूसरा, बात इसमें तुला राशि वालों के लिए ऐसा है कि तबियत के ऊपर बहुत ध्यान देना है। अचानक कोई क्रॉनिक अगर डिसीज चल रहा है या कुछ चल रहा है तो क्रॉनिक लेवल पे आपको परेशानी होने का योग बनता है। तो इसके लिए गुरुवार के दिन हो सके तो पीला रंग का वस्त्र पहने और पीला, पीले रंग का वस्त्र दान करें और हो सके तो कोई गुरु के मंदिर जाकर आने से बहुत फायदा होगा गुरुवार के दिन।
तो ये तुला राशि के जातकों के लिए जो है ये एक सलाह है कि 2024 साल की जो शुरुआत है वो उनके लिए बेहद अच्छी शुरुआत लेकर आई है। तो इन्हें कोशिश करनी पड़ेगी कि अपने जितने भी जो ठोस निर्णय, जो बड़े-बड़े निर्णय हैं, चाहे वो घर में शादी का या कोई मांगलिक कार्य हो या घर बनाना हो या कोई ऐसे बड़े निर्णय, वो हम अप्रैल या मई से पहले ले लें तो एक अच्छा साल हमारे लिए जो है आगे समय लेकर आ सकता है। रही बात कुछ अड़चनों की, तो अड़चनों के लिए गुरुजी ने बताया कि हम गुरु जनों की गुरु की पूजा कर सकते हैं और हमारे सबसे आद्य गुरु जो होते हैं हमारे माता पिता होते हैं। अगर हम किसी गुरु को नहीं मानते तो अपने माता पिता की सेवा करें, उनका पूजन करें। और जैसे गुरु जी ने कहा कि गुरुवार के दिन पीला वस्त्र धारण करें, पीला वस्त्र धारण करने से भी आपके संकट का निराकरण हो सकता है। ये कुछ था तुला राशि के लिए। अब अगली राशि जो है वृश्चिक, वृश्चिक राशि के लिए क्या लिखा हुआ है 2024 के लिए, आइए जानते हैं।
देखिए, वृश्चिक राशि वालों के लिए 2023 में थोड़ा सा परेशानी था, लेकिन अभी 2024 में वृश्चिक राशि के लिए नया चीजें बनेंगे, यानी नया कोई मकान बनाना, कामकाज के अंदर इंप्रूवमेंट मिलेगा। और जहां पे इनको काम करके भी इनको रिकग्निशन नहीं मिल रहा था, इनको मा-, मान सम्मान नहीं मिल रहा था, उनको ये वृश्चिक राशि वालों को 2024 में सारे चीजें जो वो प्रयत्न कर रहे थे, जो प-, परेशान थे, तड़प रहे थे, वो सारा उनका तड़प दूर होगा और उनको रिलीफ मिलेगा और उनको उन्नति भी मिलेगा वृश्चिक राशि वालों को। हालांकि वृश्चिक राशि वालों को एक बात मैं बताना चाहूंगा, अपने बच्चों के प्रति थोड़ा ध्यान दे, अपने बच्चों के ऊपर ध्यान, कहीं वो रास्ता नहीं भटके, कहीं उनसे गलत नहीं हो जाए बच्चों से, ये ध्यान देना, क्योंकि वृश्चिक राशि वालों को बच्चों की वजह से परेशानी या बच्चों को परेशानी होने का योग बनता है वृश्चिक राशि वालों को। दूसरा कैसा है, वृश्चिक राशि वालों के, अ, जो फरवरी से लेके जून तक का जो महीना है उसमें माता पिता, वृश्चिक राशि के जो माता पिता है उनके तबियत के ऊपर बहुत ध्यान देना है और जमीन मकान से जुड़े, जुड़े संबंधित काम में थोड़ा सा रुक कर अगर आगे बढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा, नहीं तो उसमें परेशानी होने का योग बनता। और वृश्चिक राशि वाले भी ये अप्रैल से लेके जून तक का गाड़ी बहुत सोच समझ के चलाना चाहिए, नहीं तो उनको चोट लग सकता है, क्योंकि उनको शनि का ढैया चल रहा है और ढैया के चलते छोटा मोटा चोट लगना या कानूनी संबंधित परेशानी होने का योग बनता है वृश्चिक राशि वालों को। तो वृश्चिक राशि वाले अप्रैल तक का थोड़ा सावधानी, अप्रैल के बाद सब चीजें व्यवस्थित अच्छे होंगे, सब आपके मन में मुताबिक होगा। और जिन वृश्चिक राशि वालों को संतान प्राप्ति का योग बन नहीं रहा था अभी तक का बनते दिखाई दे रहा है, और जिनको शादी का योग नहीं जुड़ रहा था अभी 2024 में वृश्चिक राशि वालों का बहुत सारे लोगों का शादी जुड़ जाएगा, शादी होगी अच्छी जगह पे। और सबसे बड़ी बात, वृश्चिक राशि वाले जमेगा हो सके था, हो सके तो क्या करना, मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर जाना है और शनिवार के दिन शनिदेव के मंदिर जाना है। अगर इतना जाकर और दर्शन भी कर लेते तो उनको बहुत आराम पड़ेगा, सब उन्नति दिखाई देगा और अप्रैल के बाद प्रमोशन सब चीजें अच्छे होंगे वृश्चिक राशि वालों के लिए।
तो ये वृश्चिक राशि के जातकों का भविष्य था। और एक जो सलाह मैं समझ पाया पंडित जी की वो है कि precaution is always better than cure. तो थोड़ा सा हम प्रिकॉशंस लें, थोड़ा सा हम अपनी सुरक्षा का अगर ध्यान रखें तो जो पंडित जी ने बताया कि गाड़ी सावधानी से चलाए, हम अपने बच्चों का भविष्य भी हम संवार सकते हैं, लेकिन बच्चों की हरकतों के ऊपर में, उनकी शिक्षा के ऊपर में कि वो क्या आचरण कर रहे हैं, उनके अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें और थोड़ी सी पूजा पाठ करें, थोड़ा सा हम आध्यात्म का अगर ध्यान रखें तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आने वाला 2024 बेहतर साबित हो सकता है। आने वाले आगे की चार राशियों का भी हमें भविष्य जानना है, लेकिन वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं जल्द ही ब्रेक के बाद। आप बने रहिए हमारे साथ में बीसीएन न्यूज़ पर। नमस्कार, फिर से एक बार स्वागत है आपका ज्योतिष समाधान में, जहां पर हम चर्चा कर रहे हैं 2024 में आने वाले समय में 12 राशि के जातकों के भविष्य के बारे में जानकारी हासिल कर रहे हैं। हमारे साथ में स्टूडियो में इस वक्त मौजूद है ज्योतिषाचार्य श्रद्धानंद मोहन जी, जो कि ज्योतिष विशेषज्ञ तो है ही, साथ में वास्तु विशेषज्ञ भी है और आप टैरो कार्ड मास्टर भी हैं। हम लोगों ने आठ राशि के जातकों का भविष्य यहाँ पर जान लिया है। आखिरी की जो चार राशि है उनके भविष्य के बारे में भी हम जान लेते हैं। तो हम शुरुआत करते हैं धनु राशि से। धनु राशि के जातकों का क्या भविष्य होगा 2024 के लिए, पंडित जी बताइए।
देखिए, धनु राशि वालों के लिए 2024 का पहला भाग बहुत अच्छा है, दूसरा भाग में थोड़ा सा थोड़ा सा नमी दिखाई देगा, बाकी डरने का जरूरत नहीं, बहुत अच्छा रहेगा, उन्नति अच्छा रहेगा धनुराशि वालों के लिए।
जी।
और धनुराशि वाले बहुत इंप्रूवमेंट करेंगे इस 2024 में, उनका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन थोड़ा सा मकान भूमि संबंधित परेशानी हो सकता है धनुराशि वाले माताओं के लिए। जो धनुराशि वाले माँ है, जिनकी धनुराशि उनकी माता है, उनको थोड़ा परेशानी हो सकता है 2024 में। और 2024 में कैसा है, जो धनुराशि वाले कारोबार करते हैं, यानी फॉरेन संबंधित काम करते हैं, शेयर मार्केट के काम करते हैं, एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं, उनको बहुत लाभ होने वाला है 2024 में। और 2024 में धनुराशि वालों को कुछ नेतृत्व करना या कोई पॉलिटिकल लीडर है तो उनको कोई बड़ा सत्ता मिलने का योग बनता है। और सबसे बड़ी बात, धनुराशि में वालों के लिए अप्रैल के बाद थोड़ा सा नमी दिखाई देगा कामकाज के अंदर, तबियत के अंदर, थोड़ा जो क्रॉनिक प्रॉब्लम से चल रहे हैं, वो शुगर, बीपी या लीवर, किडनी का जो उनका है, उनको बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा। बाकी साधारण जो आम जो लोग हैं जिनका हेल्थ वगैरह अच्छा है, उनको ऐसा परेशानी वाला नहीं है। लेकिन कामकाज के अंदर अगर थोड़ा सा मुस्तैदी रखेंगे, पंक्चुअलिटी बरकरार रखेंगे धनुराशि वाले, तो बहुत आगे चल के इंप्रूव करेंगे। और जो उन्होंने प्रयास 2023 में किया है वो सारे के सारे अच्छे फल उनको 2024 में मिलेगा। और एक बात है कि 2024 में धनुराशि वाले कुछ अपना कुछ सिग्नेचर मार्क, सिग्नेचर मार्क यानी क्या होता है, कुछ अपना कुछ दबदबा दिखा के जाएंगे, सिक्का, हाँ, सिक्का जमाएंगे, अपना सिक्का जमाने का योग बनता है, वो करेंगे।
अपना अपना सिक्का जमा कर जाए।
उसके लिए पंक्चुअल होना जरूरी है धनुराशि वालों के लिए। ईयर के हाफ ईयर मैंने दे, जून के बाद थोड़ा पंक्चुअलिटी उनका कम हो जाएगा, थोड़ा तबियत साथ नहीं देगा या मूड उनका उखड़ा उखड़ा रहेगा, बाकी ऐसा कुछ विशेष नहीं है। कानूनी संबंधित अगर चीजों में कुछ कर रहे हैं, कुछ उनका कुछ चल रहा है धनुराशि वालों का, उसमें भी उनको यथेच्छ लाभ मिलेगा, उसमें भी उनको कानूनी संबंधित चीजों में उनको जीतने का योग बनता है।
धनु राशि वाले क्या करना चाहिए? धनु राशि वाले भी अपने गुरु को नमन करें और धनु राशि वाले भी हो सके तो गुरुवार के दिन कोई भी गुरु के मंदिर जाए, नमस्कार करे, पीले रंग का ड्रेस पहनेंगे, पीले रंग का शर्ट पहनेंगे या ड्रेस पहनेंगे अपना गुरुवार के दिन, तो उनको फुल फायदा रहेगा।
तो धनु राशि के जातकों के लिए एक सलाह है कि आप में अगर लीडरशिप क्वालिटी है तो आप उसको नवाजें, उसको निखारें, उसकी तरफ ध्यान दें, तो आने वाले 2024 में आपको एक रिकॉग्निशन मिल सकता है, एक अच्छे पोजीशन पर आप जा सकते हैं, चाहे वो राजनीतिक करियर हो या आपका प्रोफेशनल करियर हो, उसमें आगे बढ़ने के चांसेस आपको बहुत बेहतर नजर आ रहे हैं। थोड़ा सा आपको अपने सेहत का ध्यान रखना है। सेहत के ऊपर में अगर आप अपना विशेष ध्यान अगर रखें, अपने मानसिक और शारीरिक रचना का अगर आप ध्यान रखें, तो आने वाले 2024 में आप बेहतर कर सकते हैं। एक सिग्नेचर मार्क जैसे कि पंडित जी कह रहे थे, आप अपना सिक्का जरूर सारे देश पर या अपने समाज के ऊपर में छोड़ सकते हैं। आइए हम जानते हैं मकर राशि का भविष्य 2024 के लिए कैसा रहेगा।
देखिए, मकर राशि अपना शनिदेव का राशि है, यानी शनिदेव उसके स्वामी हैं। आ, देखो, मकर राशि वालों के लिए अंतिम चरण चल रहा है साढ़े साती का।
जी,
तो ये अंतिम चरण में क्या होता है, पारिवारिक परेशानी रहता है, आ, मन उच्चाट रहता है और तबीयत ठीक नहीं देता, और आप बोलते कुछ है, लोग समझते कुछ और है, परिवार के अंदर कंफ्यूजन बहुत रहता है, पैसे पाने का थोड़ा चिंता रहता है। और हाँ जी, और और सामने के पक्ष वाले जो लोग नहीं चाहते हमारा यश हो, हाँ ये हाँ, वो लोग वो लोग आपका अपयश कर सकते हैं या आप, हाँ जी हाँ जी, अपयश हो सकता है।
जो भी आप करने की कोशिश करते हैं उसके विपरीत ही आपकी प्रगति नहीं चाहते, आपके ऊपर में हावी हो सकते।
तो देखो, ये चीजों को अपने थोड़ा ठंडे दिमाग से लेना, क्योंकि साढ़े साती का प्रभाव जल्दी जाता नहीं है और उसको कोई नकार नहीं सकता, तो उसको हमको बर्दाश्त करना पड़ता है। जैसा कृष्ण भगवान अर्जुन को बोलते हैं, शीत उष्ण लाभ हानि मान अपमान तितिक्षस्व भारता, यानी इसको बर्दाश्त करो अर्जुन। उसी प्रकार से हमको बर्दाश्त करना पड़ता है चीजों को। थोड़ी चीजों को हम रिपेयर कर सकते हैं, थोड़ी चीजों को बर्दाश्त करना पड़ता है, क्योंकि परमात्मा हर एक चीज उनके हाथ में, लेकिन थोड़े बहुत चीज हमारे हाथ में दिया है। तो हमको क्या करना है, थोड़ी इन चीजों को बर्दाश्त करना है। और दूसरा, मकर राशि वालों को ये साल कोई नया लीडरशिप मिल सकता है, या अभी तक का उनको जो हासिल नहीं हो रहा था वो अपने बाहुबल से, अपना पराक्रम से हासिल करेंगे। विल पावर बहुत अच्छा रहेगा मकर राशि वालों का। जो मकर राशि के राइटर हैं, लिखने वाले, जर्नलिज्म हैं, या फिर कोई आर्ट डायरेक्टर करता है, डायरेक्टर वगैरह में, उनका बहुत अच्छा, हाँ बहुत अच्छा उनका रहेगा।
कला के क्षेत्र में जो है।
वो कुछ लैंडमार्क बनाएंगे, ये साल कुछ लैंडमार्क जरूर बनाएंगे। उसमें भी कैसा, अप्रैल के बाद उनका समय बहुत चमकने वाला है मकर राशि वालों को, बहुत अच्छा रहेगा। बच्चों से सुख मिलेगा, पति से सुख मिलेगा, हर चीज उनका अच्छा होते दिखाई देगा अप्रैल के बाद। अप्रैल तक का थोड़ा सा मन में थोड़ा सा चिंता रहेगा, डर बना रहेगा बच्चों के लिए, कैसे होगा। अप्रैल के बाद ऐसे को देखो, सारे अंधकार के बादल छटते हुए दिखाई देंगे आपको अप्रैल के बाद। लेकिन मकर राशि होने के चलते क्या मैं मकर राशि वाले एक ही अनुरोध करूंगा, शनिवार के दिन नॉनवेज, अंडा और लिकर का सेवन बिल्कुल न करे, क्योंकि शनिदेव के ये तीनों भी शनिदेव पसंद नहीं करते, नॉनवेज, अंडा और लिकर। ये चीजें अगर आप थोड़ा सा कंट्रोल करते हैं तो आपको आराम रहेगा। और सबसे बड़ी बात, 2024 के लिए मकर राशि में अप्रैल के बाद बिजनेसमैन को बिजनेस में इंप्रूवमेंट मिलेगा, और जो जॉब करते प्रोफेशनल से उनको जॉब में प्रमोशन मिलने का या उनका नाम बढ़ेगा या फिर उनका इंक्रीमेंट होगा, ठीक है। और जो शादी के इच्छुक है उनका शादी होगा। जो लोग संतान के लिए योग, योग के लिए इच्छुक है उनको संतान प्राप्ति का योग बनता है मकर राशि वालों के लिए। और जो लोग फॉरेन टूर करना चाहते हैं, कुछ अच्छे, हाँ नया कुछ काम शुरू, हाँ जी हाँ नया काम शुरू, उनके लिए, सबके लिए मकर राशि वालों के लिए अच्छा टाइम रहेगा।
विदेश जाना चाहते हैं, चाहे पढ़ाई के लिए या बिजनेस के लिए,
अप्रैल के बाद का गोल्डन टाइम है, डोंट वेस्ट योर टाइम. मकर राशि वाले टाइम वेस्ट मत करो, आपके लिए बहुत अच्छा टारगेट भगवान ने आगे चल के रखा है।
तो मकर राशि वालों के लिए एक जो बात पंडित जी कहने की कोशिश कर, कर रहे हैं, मैं उसको उदाहरण के तौर पर अगर बताने की कोशिश करूं तो जब भी हम अगर हम तीर चलाते हुए कभी किसी को देखते हैं तो तीर को सटीक निशाने पर लगाने से पहले उसे पीछे खींचना पड़ता है। तो ये जो पीछे खींचना होता है वो पीछे जाना नहीं होता, एक सटीक निशाना लगाने के लिए वो हमको एक कदम पीछे आना पड़ता है ताकि हमारा निशाना सही तो तैयार रहे।
तैयारी, तैयारी रहता है।
तो ये जो है ये दौर होता है उसे बहुत शांति, सुकून से, कंसंट्रेशन से, एकाग्रता से अगर हम करें तो आने वाला समय हमारा निशाना जो है बिल्कुल सटीकता से जा सकता है। इसी तरह से मकर राशि के लिए आने वाला 2024 साल जो है यशस्विता के साथ में आगे बढ़ेगा।
और कैसा मकर राशि वाले हो सके तो हनुमान चालीसा पाठ करें और रोज करें, और शनिवार के दिन शनि मंदिर या हनुमान जी के मंदिर जाके जरूर दर्शन करें, उससे उनको बहुत फायदा होगा।
जी बिल्कुल। तो ये कुछ उपाय है पंडित जी ने बताया, अगर हम इन उपायों के साथ में चले तो मकर राशि के जातक एक बेहतर कल अपना संवार सकते हैं।
हाँ जी,
आइए हम रुख करते हैं कुंभ राशि के जातकों के भविष्य जानते हैं 2024 के लिए।
देखिए कुंभ राशि भी राशि जो है शनिदेव उसके स्वामी हैं, और कुंभ राशि वालों के लिए साढ़े साती का अपना बीच वाला पड़ाव चल रहा है। उनको उनके राशि में शनिदेव गोचर कर रहे हैं, तो इसके वजह से पति पत्नी में अनबन होना, पार्टनरशिप में परेशानी होना, और कुंभ राशि वालों को उनको ही मालूम उनको क्या परेशानी हो रहा है। लोगों को दिखेगा भाई अच्छा चल रहा है, सब सही है, लेकिन उनको खुद को मालूम रहता है कि उनके दिल पे और उनके पर्सनल जीवन में क्या बीत रहा है। तो इस पे थोड़ा वर्कआउट करना चाहिए बराबर आपने कुंभ राशि वालों ने।
जी,
और कुंभ राशि वालों थोड़ा सा कैसा बिल्कुल निर्दयी होना भी गलत है, बहुत दिल दरिया दिल होना भी गलत है। आपको एक स्टैंडर्ड होके चलना है इस, इस 2024 में।
दोनों में समन्वय साध के आपको आगे बढ़ना।
हाँ जी, हाँ जी। और पारी परिवार के अंदर थोड़ा सा तालमेल बला, बराबर बना के चले। बात करने के पहले हम किससे क्या कितना बात करें वो सोच समझ के बात करें। पैसे के लेन देन में बहुत सावधान रहे। और जिन कुंभ राशि वालों को पेट संबंधी समस्या है या कोई ऐसा कुछ पुराने बीमारी है, वो पुराने बीमारी फिर से सर उठाने का योग बनता है, तो बहुत केयरफुल रहना है। और पानी का इंटेक अच्छा करे, समय पे खाना खाना जरूरी है कुंभ राशि वालों के लिए, नहीं तो अगर आपका तबियत बिगड़ेगा, वहां से आपका स्वास्थ्य भी बिगड़ेगा, आपका कामकाज बिगड़ेगा, कामकाज बिगड़ेगा तो आपको धन लाभ नहीं हो पाएगा। तो ये सारी चीज पे कुंभ लाभ कुंभ राशि वाले ध्यान रखना चाहिए। और सबसे बड़ी बात स्पेशली फरवरी से लेकर मई तक का जो समय है उसमें कुंभ राशि वाले अपने आपसी आपसी रिश्तों को, पति पत्नी के रिश्ते को लेके बहुत केयरफुल रहना, नहीं तो अनबन बनेंगे, चुपचाप कोई भी छोटी मोटी बात पे दिमाग गर्म होएगा आपके पार्टनर का, झगड़े होएँगे, वो आप छोटी छोटी गलतियाँ छोड़ दो, आगे बढ़ो। कुंभ राशि वाले क्या करना चाहिए? कुंभ राशि वाले हो सके तो भगवान शंकर के मंदिर जाकर दूध जल चढ़ाकर आए और भी कुछ अच्छा कर सकते हैं तो सबसे अच्छा है शनि मंदिर में बैठकर, शनि भगवान के सामने बैठकर शनि देव का ओम शम शनि शनि जो मंत्र आता है, अगर वो जाप करते हो, हनुमान चालीसा पढ़ते हो, उसमें सबसे अच्छा लाभ रहेगा आपके लिए। कुल मिला के कुंभ राशि वालों के लिए 2024 मिला जुला रहेगा। अगर आप बराबर का परिश्रम करते हैं, सब जगह आपको उन्नति मिलेगा। अगर आप आलस करोगे, कुछ नहीं, आपको उतना जो सोचा वो प्राप्ति नहीं हो पाएगा कुंभ राशि को, क्योंकि लगन में ही शनिदेव चल रहे हैं। शनिदेव तो आपको पैसा, उन्नति और आपके एफर्ट्स, जो आपके जो कर्म हैं, जो आप कोशिश करते हैं, जो आप एफर्ट्स डालते हैं, उन एफर्ट्स में आपको उन्नति नहीं मिलेगा। अन्यथा अगर आप कोशिश करोगे, मेहनत करोगे, हर एक लाभ आपको मिलेगा।
देखिए, कुंभ राशि के जातकों के लिए जो पंडित जी बताने की कोशिश कर रहे थे उसका सार ये है कि जब हमारे सामने शनि देव का एक चैलेंज होता है, जब हम उस दौर से गुजरते हैं, तो हमें अपने प्रयासों को दुगुना करना पड़ेगा और प्रयासों को तो दुगुना करना पड़ेगा ही पड़ेगा, साथ में शनिदेव की प्रार्थना करनी पड़ेगी, आध्यात्म का रुख करना पड़ेगा, कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा, आपसी जो रिश्ते हैं, आपसी रिश्तों में मन मुटाव ना हो इसका ध्यान रखना पड़ेगा।
हाँ जी।
थोड़ा सा प्यार से, थोड़ा सा समझ कर, हमारे समझ को थोड़ा सा हम एनहांस कर सके तो रिश्ते तो अच्छे रहेंगे रहेंगे। आने वाला साल भी कुंभ राशि के जातकों का बेहतर हो सकता है। आइए हम आखिरी राशि मीन राशि के जातकों का भविष्य जानते हैं पंडित जी से।
देखिए, मीन राशि आखिरी राशि और गुरु का राशि है और गुरु इसके बृहस्पति इसके स्वामी हैं। देखो, मीन राशि वालों के लिए भी साढ़े साती चल रहा है, जस्ट अभी साढ़े साती का शुरुआत है, अभी उनको बहुत दूर सफर करना है उनको और साढ़े साती में, और साढ़े साती के चलते मीन राशि वाले अभी फिलहाल के लिए 2023 में तबियत से परेशान रहे हैं, कामकाज से परेशान रहे हैं, पारिवारिक समस्या भी रहा है उनके साथ, उन्नति के साथ उनको मेहनत के साथ उन्नति मिला हुआ उनको, पैसे पानी भी थोड़ा सा अच्छा रहा है। लेकिन अभी यहाँ से 2024 का जो पहला भाग है, 2024 का पहला भाग बहुत अच्छा रहेगा मीन राशि वालों के लिए, कामकाज को लेके, पैसे पानी को लेके। दूसरा भाग दो, जो मई के बाद जो सात आठ महीने जाएँगे मीन राशि वालों के लिए, वो जो मई के बाद जो सात आठ महीना जाएगा वो बहुत अच्छा रहेगा मीन राशि वालों के लिए, शादी के लिए, कामकाज के लिए, तीर्थ यात्रा के लिए। लेकिन ये एक बात है, मीन राशि वाले तीर्थ यात्रा बहुत करने वाले 2024 में, अपने माता पिता को घुमाएँगे, आप खुद घूमेंगे। और मीन राशि वालों को ये मैं कहना चाहूंगा, जब भी आपको मन उदास रहे, परेशान रहे, बहुत किधर भी आपको रास्ता नहीं मिलता, तो आपने क्या करना चाहिए, कोई तीर्थ स्थल जहां पे नदी हो, जहां पे संगम हो, या नदी हो, वहाँ पे जाके पानी में डुबकी लगाने से आपको मन के शांति भी मिलेगा और आपके कष्ट भी कम होंगे, आपको उन्नति भी होगा। ये आप करके देखना मीन राशि वालों, जब भी आपको ऐसा कष्ट रहता, परेशानी रहता है जाने का, कोई कोई भी तीर्थ क्षेत्र में, छोटा मोटा तीर्थ क्षेत्र कोई भी रहता है, जहाँ पे नदी हो या कुंड हो, वहाँ पे डुबकी लगा के परमात्मा का नाम लेकर डुबकी लगा के परमात्मा का दर्शन करके आपको अच्छा होगा। और मीन राशि वाले को देखो साढ़े सात चल रहा है, जैसा मकर राशि कुंभ राशि साढ़े तीन चल रहा है, उन तीनों राशियों ने क्या करना चाहिए? शनिवार के दिन अंडा, नॉनवेज, लिकर का सेवन नहीं करना चाहिए। शनिवार के दिन नाखून नहीं काटना चाहिए। शनिवार के दिन शेविंग नहीं करना चाहिए। अगर इस चीज का पालन करते हो तो शनिवार शनि शनिदेव को मान सम्मान दिए सब। शनिदेव को जब मान सम्मान देते हैं, प्रभु हम आपके लिए नहीं कर रहे हैं, तो शनिदेव आप पे कृपा करेंगे। क्योंकि साढ़े साती के अंदर ऐसा रहता है, जो जीव रहता है सर, वो जीव एक जन्म में इंसान समझो अस्सी साल जीता है, अस्सी साल के अंदर साढ़े साती तीन बार आता है कोई भी जीव को।
जी। जी, जी, जी।
इस तीन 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 बार जो आता है, पहली बार अलग पीड़ा, दूसरी बार अलग, तीसरी बार अलग, तीसरी बार जो शनिदेव आते हैं तो वो पीड़ा देने लायक इंसान बस्तान लेके जाते हैं शनिदेव को, ये ऐसा बोला जाता है, वो एक शास्त्रोक्त है।
जी। जी।
लेकिन जो लोग शनिदेव को मान सम्मान देते हैं, जो लोग सम्मान देते हैं, क्योंकि देखो ये जो साल शुरू हुआ है ये सिंह राशि में चालू हुआ, सिंह राशि में चालू हुआ है तो राशि के सामने शनिदेव बैठे हैं तो शनि का प्रभुत्व है।
जी।
और देखो 2024 मिला के देखो, दो, दो और चार मिला के देखो आठ नंबर होता है, तो ये भी शनि का प्रभुत्व ज्यादा है 2024 में।
जी।
तो हम शनिदेव के नियम के अनुसार चलें, जैसा शनिदेव जैसा मॉरल मॉरल थोड़ा कैरेक्टर हम लोग मेंटेन करें और डूज एंड डोंट्स ना करें। और जो शनिवार के दिन स्पेशली हम लोग नॉनवेज नहीं खाना, अंडा नहीं खाना या फिर मांस मच्छी नहीं खाना या और दारू नहीं पीना, ये लिकर नहीं पीना करते हैं और जुआ नहीं खेलते हैं, तो उससे बहुत लाभ होता है। शनिदेव कृपा करते हैं उस जीव पे, भाई इसने मेरे को मान सम्मान दिया, इसको हम कृपा करते हैं। और दूसरा मीन राशि वालों को कैसा है, कामकाज के अंदर उन्नति रहेगा, आ, और जिनके उनके मन में कुछ व्याधि परेशानी है, मन में कुछ उथल पुथल है, तो खुल के बोले, खुल के बात करे, तो उससे उनके डाउट्स क्लियर होंगे। और बहुत भ्रमण करेंगे मीन राशि वाले, घूमेंगे, इधर घूमना उधर, बहुत सारे घूमना जो होता है वो ऐसे ही रहता है टाइम वेस्ट के लिए, लेकिन आप उसको टारगेट बना के अगर घूमते हैं, ये हमको ये ये पाना है करके घूमते हैं, तो आपको बहुत फायदा रहेगा, क्योंकि शनिदेव आपको घुमाएंगे, इंडिया में घुमाएंगे, इंडिया के बाहर भी घुमा सकते हैं शनिदेव आपको, इतना आपको घूमने का योग बनता है। और खर्चों पर थोड़ा नियंत्रण रखना बहुत जरूरी है मीन राशि वालों को, नहीं तो अनाप शनाप खर्चे होते रहेंगे, इधर कमाएंगे इधर खर्चा होएगा। और मीन राशि वालों को सबसे बड़ी बात क्या है, अपने पत्नी के साथ या अपने पति के साथ बराबर तालमेल बिठा के चलना बहुत जरूरी है। और जिनको भी मैरिटल समस्या चल रहा है, चलो मीन राशि वालों को किसको समझो आ, किसने शादी करना है करके वो उसका शादी जुड़ेगा होगा, और समझो किसी ने सोचा है कि भाई हमको डिवोर्स के लिए अप्लाई किया, डिवोर्स नहीं मिल रहा, वो भी एक समस्या है आज के डेट में।
जी, बिल्कुल बड़ी समस्या है।
अगर उनको अगर ऐसा कुछ है डिवोर्स मिल आ, अप्लाई किया है, मिल नहीं रहा है सामने वाले पार्टी में, तो आप आमने सामने बैठ के म्यूचुअल में बैठ के उसको फॉल कर सॉल्व कर सकते हैं। म्यूचुअल में बैठने से आपका जो, जो भी समस्या मीन राशि वालों का निपट जाएगा, अच्छे से आप फिर से शादी भी कर सकते हैं या फिर आप अच्छा अपना जीवन अपने तरीके से बिता सकते हैं। तो दोस्तों ये था अपने बारह राशियों के लिए अपना भविष्यफल चौबीस दो हज़ार चौबीस के लिए। तो मैंने जो अभी तक का जो बोला है, अगर उन चीज़ों को आप बराबर यथेच्छ मात्रा में आप फॉलो कर सकते हैं तो आपको हर चीज़ का फायदा होगा। लेकिन इसमें मैं एक ही बात बोलना चाहूँगा सर, देखो हम बारह राशि गिनते हैं, मेष से लेकर मीन तक का गिनते हैं, नौ ग्रह हैं, सब हैं, लेकिन जो लोग अपने माता पिता, अपने गुरुजन और अपने जो साथ रहने वाले लोगों का, छोटे बड़ों का सबका ख्याल रख के चलते हैं, परमात्मा उनके ऊपर ऐसे ही कृपा करते हैं।
जी।
क्योंकि ईशावास्यम इदम सर्वम, सर्वे सब में परमात्मा बसता है, हर घट घट में पट पट में राम बसता है। विष्णु क्यों बोलते हैं? हर विष्णु के अणु अणु में बसता है विष्णु, उसे परमात्मा, उसने विष्णु बोलते हैं। हर हर इसमें परमात्मा बसता है। तो हम उस, अगर उस तरीके से चलते हैं, जीव जंतु के साथ अच्छे चलना, हमारे लोगों के साथ अच्छा चलना चलते हैं, परमात्मा हम पे कृपा करता है। और कलयुग में सबसे बड़े हनुमान जी है। हनुमान जी का हनुमान चालीसा रोज अगर कोई भी राशि आपका मेष से मीन तक का कोई राशि है, हनुमान जी का करो। और शनिदेव कलयुग के कमिश्नर है, कलयुग पूरा शनिदेव के अंडर आता है। तो अगर शनिदेव का हनुमान जी का जो लोग नियम से पूजा पाठ करते हैं, जो भक्ति करते हैं, उनके कष्ट ऐसे ही टल जाते हैं।
बिल्कुल सही बात कही पंडित जी आपने, और हम भी दर्शकों से यही कहना चाहेंगे कि सब चीजों का सार जो है, हमारे भविष्य की हम बात करते हैं, हमारे आने वाले साल की बात करते हैं, इसका एक ही सूत्र होता है कि हम कितने प्यार प्रेमपूर्ण भाव से, हम श्रद्धा से हम आपस में रहते हैं, कितनी श्रद्धापूर्ण बातों से हम भगवान का ध्यान रखते हैं, पूजा अर्चना करते हैं, किस तरह से हम अपने माता-पिता का सम्मान करते हैं, किस तरह से हम हमारे संपर्क में आने वाले हमारे दोस्तों का या किसी भी परिचित अपरिचित के साथ में हम किस तरह से उनके साथ में पेश आते हैं। अगर उसमें प्रेम भाव हो, थोड़ा सा हम अध्यात्म को जोड़े, थोड़ा सा हम अपने आप को सराहें, तो एक बेहतर कल आपका बेहतर से इंतजार कर रहा है। आने वाले 2024 के लिए आप तमाम दर्शकों को हम बीसीएन टीम की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हैं। पंडित जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने बहुत बेहतर तरीके से हमारे दर्शकों को
धन्यवाद, नमस्कार, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।